नमस्कार दोस्तों, क्या आप अपने जिंदगी में English नहीं आने की वज़े से अपनी तरक्की नहीं कर पा रहे हो? क्या आप कई सालों से कोशिश कर रहे हो कि मुझे English में बात करनी है, मुझे confidently English में बोलना है पर आप उसे successfully नहीं कर पाए हो? क्या जब भी आप English सीखने की कोशिश करते हो, या जब भी आपके मन में ये सवाल आता है कि मुझे English सीखनी है, तो क्या सबसे पहले आपके दिमाग में grammar का खयाल आता है? दोस्तों, अगर आप आपके जिंदगी में English इंप्रूफ करना चाहते हो, इंगलिश का सहरा लेके आप तरक्की लेना चाहते हो, प्रोमोशन लेना चाहते हो, तो let me tell you first thing, कि आपको इंगलिश सीखने के लिए grammar सीखना जरूरी नहीं है, जी, और यह मैं क्यों बोल रहा हू क्योंकि याद करिए दोस्तों कि आप, आपकी जो mother tongue है, वो जो आप बोल रहे हो, जिस fluency के साथ में बोलते हो, सो मैं हमेशे ये सवाल पूछता हूं, कि क्या आपने आपकी mother tongue पहले grammar सीखने के बाद बोलना चालू किया है, या पहले बोलना चालू किया है, और फिर grammar automatically develop हो है, दोस्तों हमारा brain जो है, वो उसी तरीके से चीज़े सीखता है, सो ध्यान में रखिएगा, कि हम आपके लिए एक जबरदस्त course लेके आये है, English conversational course, yes, इसमें हम आपको English सिखाएंगे, वो भी conversation करने के साथ, और ये English conversation होगा, छोटी छोटी बातों को लेके, छोटी छोट statements हम बनाएंगे और उसके हिसाब से हम English बोलना सीखेंगे, so thank you so much, global skills आपके करियर का साथी,